Hello and welcome to this video lecture. I am HIMANSHU SINSINWAR, lecturer, Mechanical Engineering Department, Government Polytechnic College Chittorgarh. आज के इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम लोग स्टडी करेंगे ME305 unit number 10 wind energy sources part 3 के बारे में। इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम लोग स्टडी करेंगे horizontal axis type of wind turbines या horizontal axis type of wind mills. तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि विंड मिल्स क्या होती हैं। तो जैसा कि हम सभी को पता है, जो विंड की एनर्जी होती है वो अवेलेबल होती है काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा के रूप में। तो इस विंड की जो एनर्जी है जो कि काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में अवेलेबल है, इसको मैकेनिकल एनर्जी में बदलने के लिए जिस डिवाइस का या जिस कंस्ट्रक्शन का यूज़ किया जाता है उसे ही हम कहते हैं विंड मिल। यानी कि विंड मिल की सहायता से जो पवन की ऊर्जा है यानी कि विंड की ऊर्जा है उसको हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं और उससे मैकेनिकल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस की जा की जाती है, जिसका कि उपयोग फर्दर इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन के लिए किया जाता है। तो यदि हम इन विंड मिल्स को क्लासीफाई करें तो ब्रॉडली इन विंड मिल्स को क्लासीफाई किया जा सकता है उनकी एक्सिस ऑफ रोटेशन यानी कि जिस अक्ष पर वो रोटेट करती हैं, जिस अक्ष पर वो घूर्णन करती हैं, उस अक्ष के आधार पर। तो ये जो रोटेशन, जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है उनके आधार पर हम इन विंड मिल्स को दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है horizontal axis type of wind mills और दूसरा है vertical axis type of wind mills. तो इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम लोग स्टडी करेंगे horizontal axis type of wind mills के बारे में। देखिए, जो horizontal axis type of wind mills होती हैं उनमें क्या होता है कि जो विंड मिल का एक्सिस ऑफ रोटेशन होता है यानी कि घूर्णन का जो अक्ष होता है वो ग्राउंड के हॉरिजॉन्टल होता है यानी ग्राउंड के क्षैतिज, क्षैतिज तल में होता है और इसी के कारण जो विंड टरबाइन का प्लेन होता है वो वर्टिकल होता है और वो विंड को सीधी फेस करती हैं। जैसा ये आप इस डायग्राम से समझ सकते हैं, ये स्कीमेटिक डायग्राम है horizontal axis type of wind machine का। देखिए, सबसे पहले सपोर्टिंग स्ट्रक्चर, उसके ऊपर है विंड मिल हेड और फिर सबसे आगे आपको दिखाई दे रहा है रोटर। तो देखिए, जो इस विंड मिल का एक्सिस ऑफ रोटेशन है जो कि आपको दिखाई देगा एक लाइन के फॉर्म में है और ये पैरेलल है हॉरिजॉन्टल एक्सिस, हॉरिजॉन्टल, अ, ग्राउंड के पैरेलल है। तो ये जो विंड मिल का एक्सिस ऑफ रोटेशन है यानी जिस अक्ष के सापेक्ष ये विंड मिल रोटेट करती है, इस विंड मिल का रोटर रोटेट करता है, वो है हॉरिजॉन्टल एक्सिस। तो इस, इसीलिए इसे कहा जाएगा horizontal rotation type of wind mill. और इस विंड मिल का जो ब्लेड है वो रोटेट करता है, उसका जो, वो, उसका जो प्लेन ऑफ रोटेशन है यानी कि जिस तल में वो रोटेट करता है वो वर्टिकल है, वो सीधा ही विंड को फेस करेगा यानी कि विंड इस विंड इस इस विंड मिल को यानी इस रोटर को रोटेट कराने के लिए वर्टिकल प्लेन में इस ब्लेड पर इम्पैक्ट होगी। तो अब इस horizontal axis type of wind machine को फर्दर क्लासीफाई किया जा सकता है। तो ये जो क्लासिफिकेशन है वो इस प्रकार है। पहला होता है multi blade type of wind mill, दूसरा है sail type of wind mill और तीसरा है propeller type of wind mill. तो सबसे पहले पढ़ते हैं multi blade multi blade type of wind mill के बारे में। तो देखिए जो इस प्रकार के विंड टर्बाइंस होती हैं उसकी जो ब्लेड्स होती हैं वो बनी होती हैं शीट मेटल और एल्यूमिनियम की। जो रोटर्स हैं उसकी उस, उसका weight strength to weight ratio काफ़ी हाई होता है, यानी कि जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है, मतलब लो वेट में ही हमें उसकी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ मिल जाती, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ हो जाती है। और इस, इनका जो पावर कोफिशिएंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है। पावर कोफिशिएंट यानी जो रेशियो होता है एक्चुअल पावर अवेलेबल और मैक्सिमम पावर अवेलेबल का, वो काफ़ी अच्छा होता है। इसका मतलब ये है कि जितनी भी मैक्सिमम पावर अवेलेबल होती है उसको काफ़ी इफेक्टिवली ये जो मल्टी ब्लेड टाइप ऑफ टर्बाइंस होती हैं वो काफ़ी इफेक्टिवली उस मैक्सिमम पावर अवेलेबिलिटी को एक्चुअल पावर अवेलेबिलिटी में चेंज कर सकती हैं। और इनका जो स्टार्टिंग टॉर्क है वो भी ज़्यादा ज़्यादा होता है। इसके अलावा इनकी डिज़ाइन सिंपल होती है और कॉस्ट भी लो होती है। तो एक मल्टी ब्लेड टाइप्स का काफ़ी सारे एडवांटेज हैं। और देखिए इसको डायग्राम से हम हम लोग देखते हैं तो multi blade type of wind wind mill इस प्रकार की दिखाई देती है। इसमें मल्टी ब्लेड्स यानी कि नंबर ऑफ ब्लेड्स ज़्यादा होते हैं, ब्लेड्स ज़्यादा होते हैं और इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन भी हॉरिजॉन्टल होता है। तो अब नेक्स्ट टाइप जो होता है वो होता है सेल टाइप। जो सेल टाइप विंड मिल होती है इनके जो ब्लेड का सरफेस होता है वो कपड़े का, नायलॉन का या फिर प्लास्टिक का बना होता है। And they are arranged as mast and pole, यानी कि इनका जो अरेंजमेंट होता है वो इस तरह का होता है जैसे कि समुद्री जो पुराने समुद्री जहाज़ होते थे उनमें पाल लगाई जाती थी कपड़े की, या फिर जो समुद्री नावें होती थी जिनमें पाल लगाई जाती थी कपड़े की, जो कि हवा की सहायता से उनको, हवा की सहायता से वो जहाज़ को और ना, नावों को ड्राइव करने में हेल्प मिलती थी। तो उसी प्रकार से इन इन sail type of wind mill में भी जो ब्लेड्स का अरेंजमेंट होता है वो कुछ इसी तरह से होता है। और ये जो ब्लेड्स सर्फ ब्लेड की जो सरफेस होती है वो बनी होती है कपड़े की, नायलॉन की या प्लास्टिक की। और जो नंबर ऑफ ब्लेड्स होते हैं ये वेरी कर सकती है एज एज पर यूज़, यानी जिस प्रकार से हमको, जिस प्रकार की यूटिलिटी है उसी हिसाब से नंबर ऑफ ब्लेड्स भी वेरी करेंगी। और डायग्राम देख लेते हैं sail type of sail type of wind mill का ये डायग्राम है, ये ब्लेड्स हैं sail type of wind mill की। जो दो दोनों जो दोनों हमने अभी तक विंड मिल्स पढ़ी हैं, जो पहली है multi blades type of wind mill और दूसरी है sail type of wind mill, दोनों की दोनों जो होती हैं वो लो स्पीड पर रन करती हैं। जो उनका आरपीएम होता है वो sixty to eighty revolution per minute होता है। अब पढ़ते हैं propel propeller type of wind mill के बारे में। देखिए, इस प्रकार के विंड मिल के जो ब्लेड्स होते हैं वो लगभग उनका जो शेप होता है वो ऑलमोस्ट एयरप्लेन के विंग्स के एयरप्लेन के विंग्स के जैसा ही होता है और इनकी जो डिज़ाइन होती है वो एयर एयर फॉइल डिज़ाइन होती है, यानी कि जो ब्लेड होती है उसका अगर क्रॉस सेक्शन देखा जाए तो वो एयर एयर फॉइल डिज़ाइन होता है। एयर फॉइल डिज़ाइन की जो खास बात होती है वो क्या होती है कि इससे जो विंड से प्राप्त एनर्जी है उसको इफेक्टिवली हम यूटिलाइज कर सकते हैं। जो एयर फॉइल डिज़ाइन होती है उस पर जब विंड इम्पैक्ट करती है तो एरोडायनेमिक फोर्स डेवलप होते हैं, जो कि होते हैं लिफ्ट फोर्स और ड्रैग फोर्स, और इन्हीं लिफ्ट और ड्रैग फोर्स के कारण जो विंड की एनर्जी है उसको इफेक्टिवली हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार की जो propeller type of propeller type of wind mills होती हैं, इनमें जो ब्लेड्स होती हैं वो उनका क्रॉस सेक्शन किस तरह का होता है, एयर फॉइल डिज़ाइन होता है उनका cross section air foil air, उनका जो क्रॉस सेक्शन होता है वो एयर फॉइल जैसा होता है। और इस प्रकार की एयर फॉइल में क्या होता है, जो जो एक सरफेस होता है ब्लेड का वो कुछ राउंडेड होता है, जबकि दूसरा सरफेस होता है वो रिलेटिवली फ्लैट होता है जनरली। और जो नंबर ऑफ ब्लेड्स होते हैं propeller type of windmill में वो एक से तीन तक वेरी कर सकते हैं। और जैसे जैसे नंबर ऑफ ब्लेड्स बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी और उसी तरह से जो कॉस्ट है टरबाइन की वो भी बढ़ती जाएगी। तो ये जो ब्लेड्स होते हैं ये माउंटेड होते हैं एक रिजिड हब पर, और इन, इनकी जो स्पीड होती है, जो आरपीएम होती है, वो जो पिछली वाली दो थी multi blade type of wind mill और sail type of wind mill, उनकी अपेक्षा ज़्यादा होती है 300 टू 400 आरपीएम। ये है diagram propeller type of wind mill की ब्लेड्स का। अब पढ़ लेते हैं last Dutch type of wind mill. देखिए ये भी एक प्रकार की horizontal axis type of rotation wind mill होती है, रोटेशनल विंड मिल होती है, लेकिन ये क्या है, सबसे पुरानी, जो सबसे oldest type of design wind mill है, सबसे पहले जिसे डिज़ाइन किया गया था। इसकी जो ब्लेड्स होती हैं वो वुडन स्लॉट्स की बनी होती हैं जो विंड की हाई स्पीड पर पंख की तरह रोटेट करती हैं। तो देखिए ये डायग्राम है Dutch type of wind mill का। इसकी जो ब्लेड्स हैं वो लकड़ी के स्लॉट्स की बनी होती हैं और हाई जब विंड की स्पीड होती है तो उस समय ये रोटेट करती हैं। तो ये भी एक प्रकार की horizontal axis type of rotational wind mill है।
अब यदि बात करें horizontal axis type of windmill की, तो इनकी जो परफॉर्मेंस होती है वो vertical axis type of rotation windmill से अच्छी होती है और इनका जो यूज़ होता है वो काफ़ी एप्लीकेशंस के अंदर किया जाता है। लेकिन अगर इन, इनके मेजर यूजेस के बारे में पढ़ें तो वो दो यूज़ हैं इसके मेजर। पहला है इलेक्ट्रिकल पावर जनरेशन के अंतर्गत, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि विंड एनर्जी को हमारा जो पावर जनरेशन के अंदर मेन उद्देश्य होता है वो विंड एनर्जी को पहले मैकेनिकल एनर्जी में और फिर मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में बदलना होता है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन ही होता है। और जो दूसरा इसका उद्देश्य होता है या दूसरा इसका एप्लीकेशन होता है वो होता है पंपिंग वाटर, यानी कि वाटर को पंप करने के लिए भी इस, इस प्रकार की wind mill, horizontal axis type of wind mill का यूज़ किया जाता है, क्योंकि हमें एक पंप को बाहर से, जो पंप होता है जो पानी को पंप करता है उसे बाहर से एनर्जी देनी पड़ती है, क्योंकि जो पंप होता है वो मैकेनिकल एनर्जी को हाइड्रोलिक एनर्जी में बदलता है। तो ये जो एनर्जी होती है ये इस प्रकार की विंड मिल से दी जा सकती है। सो I hope आपको इस वीडियो लेक्चर से horizontal axis type of wind mill के को समझने में हेल्प मिलेगी। Thank you.